कि नबश्कार मैं हूँ आश्यतोष और आप देख रहें सत्यहिंदी.com सत्यहिंदी.com के खासकारिक्रम आश्यतोष की बात में आपका स्वागत है रिपब्लिक टीवी के मालिक और वरिष्ट पत्रकार अरडब गोस्वामी के सुप्रिम कोट से रहात मिल गई है पुलिस तीन हफते तक उनको गिरफदार नहीं कर सकती है लेकिन इस दोरान उनसे पूछताच हो सकती है और जाच को आगे पढ़ाया जा सकता है दरसल अरणव गोस्वामी ने सुनिया गांधी के बारे में कुछ ऐसी टिपड़ियां की थी जिस पर कॉंग्रेस के लोग काफी नाराज हुए थे और देश के कई हिस्सों में उनके खलाब F.I.R. दरज हुई थी इससे कई गहरे सवाल खड़े होते हैं एक सवाल ये खड़ा होता है कि क्या किसी पत्रकार अगर कोई बात ये कहता है तो क्या राजनितिक दलों को बदने की भावना से उनके खलाब कारवाई करनी चाहिए या अर्णव गुसामी जिस तरीके की पत्रकारिता करते हैं क्या वो पत्रकारिता जायज है क्या उसको पत्रकारिता कहा जाना चाहिए या नहीं कहा जाना चाहिए आज के देश में पत्रकारिता की हालत क्या है क्या मोदी जी से सवाल पूछा जा सकता है या नहीं पूछा जा सकता इस पूरे मसले पर आज हम करेंगे बाचीत लेकिन उसके पहले एक छोटी से अपील ये है कि सत्हिंदी.com से आपका जुड़ाव लगातार बढ़ता जा रहा है और इसकी वज़ा से सच कहने के हमारी हिम्मत भी बढ़ती जा रही है हम चाहते हैं कि हमारा आपका जुड़ा और मजबूत हो इसके आपको कुछ नहीं करना है इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाना है वहाँ पे आपको एक बटन मिलेगा और उस पर आपको क्लिक करना है जब आप उस लिंक को क्लिक करेंगे तो जो जानकारी मिलेगी उस से हमारी और आपकी बीट कर जुड़ा और मजबूत होगा तो आईए आज के विशय पर हम चर्चा को आके बढ़ाते हैं विशय बहुत सिंपल सा है मैंने कहा कि अरणब गोस्वामी को सुप्रिम कोर्ट से राहत मिली है चार सवाल खड़े होते हैं पहला सवाल ये खड़ा होता है क्या किसी पत्रकार को उनकी बात के लिए या उनकी पत्रकारिता के लिए क्या उनको विक्टिमाइज किया जाना चाहिए क्या जो उनके खिलाब FIA दर्च की गई है वो उनका विक्टिमाइजेशन है पत्रकारिता पर ग्रहन लगाने के पहला सवाल यह है दूसरा सवाल यह है कि क्या किसी पत्रकार को ऐसी भाषा बोलनी चाहिए जो अर्णब गुसामी ने अपनी टीवी चैनल के प्रोग्राम में जिस भाषा का इस्तेमाल किया था तीसरा सवाल ये है कि क्या किसी पत्रकार को धर्म विशेष के साथ खाड़ा होना चाहिए धर्मिक उन्माद फैलाना चाहिए और क्या चुकि वो पत्रकार हैं चुकि टेलविजन चैनल में कैमेरे के सामने हैं तो क्या उनको यह अधिकार मिल जाता है कि वो धर्मिक उन्माद पैलाएं और अगर कोई उन पर टिपड़ी करे या अगर किसी तरीके की कारवाई उनके खलाफ हो तो उसको पत्रकारिता के उपर गुर्ण के तौर पर उसको पेश करें अपने आपको विक्टिम के तौर पेश करें और चौथा और आखरी सवाली है कि क्या इस देश के पत्रकार सिर्फ सोनिया गांधी से ही सवाल पूछते हैं क्या वो देश के प्रधान मिलती नरेंदर मोधी से सवाल पूछने के उनके अंदर हिम्मत है या नहीं है ये चार बड़े महत्पूर सवाल है मेरा अपना मानना ये कि अरणाब गुसामी ने जिस भाशाक इस्तेमाल सुनिया गांधी के खलाब किया था और जिस तरीके की पत्रकारिता वो करते हैं वो पीत पत्रकारिता तो छोड़ दीजिए वो दरसल सरकार के extended arm के तोर पर काम कर रहे हैं यानि सरकार का propaganda आगे बढ़ा रहे हैं और उनको एक तरीके से license मिला हुआ है कि वो बिपक्षी पार्टियों को बिपक्षी नेताओं को उनकी तस्वीरों को discredit करने का काम करें लेकिन ये तो सिर्फ एक पहलू है दरसल हिंदुस्तान की पत्रकारिता जो 2014 के बाद से जिसकदर बदली मैं ये नहीं कह रहा हूँ मैं बिलकुल नहीं कह रहा हूँ कि नरिद मुदी के आने के बाद से ही इस देश की पत्रकारिता में कोई बहुत बड़ा बदलाव आया है ये सचाई है कि जिन लोगों के भी सरकारे रही है उन्होंने पत्रकारों के उपर जुल्म ढ़ालने का काम किया है पत्रकारों के इंटिमेडेट थ्रेट करने का काम किया है और ऐसा पहली बार नहीं हुआ जब किसी पत्रकार की नोकरी गई है या उसके खिलाब F.I.R. तर्च हुआ है लेकिन 2014 के बाद से जो बनियाती गुणात्बक बदलावाया है उसके बारे में कुछ बिंदू आपके सामने रखोंगा पहला और जो सबसे बड़ा बदलावाया है वो ये है कि आप देश के प्रधानमंत्री से कोई भी सवाल नहीं कर सकते है अगर आप देश के प्रधानमंत्री से अगर आप मोदी साहब से कर कोई भी सवाल करेंगे तो दरसल आप गुनाह कर रहे होंगे ये पत्रकार कम से कम टीवी का पत्रकार ऐसा नहीं कर सकता है 2014 के पहले मन्मौन सिंग से यही TV के पत्रकार रोज सुबर शाम बैठ कर सवाल किया करते थे और उनसे जवाब बंगा करते थे दूसरा पत्रकारी ताम जो दूसरा बदलाव आया है वो ये कि सिर्फ और सिर्फ विपक्ष ही जिम्मेदार है यह पहली बार ऐसा हो रहा है कि पत्रकारों का काम है सरकार को कट घरे में खड़ा करना अब TV के पत्रकार खास्तार पर सिर्फ विपक्ष को कट घरे में खड़ा करते हैं राहूल गांदी को कट घरे में खड़ा करते हैं और बाकी लोगों को एक तरीके से वो सरकार को कट घरे की छवी को धुमिल करना चाहे रावर गांदी हो चाहे रुइन केजरीवाल हो चाहे कोई भी बड़ा नेता विपक्ष्टा हो और उसकी छवी को धुमिल करना ये एक बहुत बड़ा काम है उनके बाद चौथी बात और वो ये है कि जो भी मसला अब आता है हर मसले को हिंदू तो मसल्मान की नजर से देखने के कोशिश की जाती है, यानि सामपरदाइक ध्रूबी करन करने के कोशिश की जाती है, 2014 के पहले ऐसे पत्रकार शायद ही कोई रहन हो, और TV चैनल में ऐसी बहस अगर होती भी थी, तो वो बैलेंस्ट भहस होती थी, किसी एक धर्म के पक्ष में जुकी भी नहीं होती थी, या किसी एक धर्म के खलाब नफरत फैलाने वाली नहीं होती थी, पाच्वा इसी से जुड़ा हुआ है, वो या आज ही तारीक में TV चैनल पर जब आप कश्मीर का कोई पत्रकार देखते हैं, कश्मीर का कोई TV पैनलिस देखते हैं, जब कोई मुसलिम नमाइंदे को देखते हैं, तो TV के एंकर उसके खलाफ उस तरीके से बात करते हैं, जैसे लगता है, कि वो इस देश के नहीं हैं, और खासकर जब कश्मीर का हुआ, तब तो उसको बोलनी दिया जाता है, और नहीं उसकी बातों के साथ दिया जाता है तो जो गंबहीर बहस के शनूइल पर हो सकती है या सेकलरिजम के मसले पर हो सकती है वो कहीं डुम हो जाती है छटा सवाल है छटा यह की रास्टरवाद आप जो है अगर आप जरासा भी क्रिटिकल होंगे जरासवी आलोचनात्मक होंगे तो आपको बड़े आराम से देशत्रोही, देश विरोधी, गद्दार ये सब घोशित करने की कोशिश की जाएगी और लगातार आपकी छवी को ऐसी बनाने का प्रयास किया जाएगा आप कश्मीर के मसले पर आप अलग लाइन नहीं रख सकते हैं आप पाकिस्तान के मसले पर अलग लाइन नहीं रख सकते हैं और आप जो धारा 370 पर अलग लाइन नहीं रख सकते हैं आतंकवाद पर अलग लाइन नहीं रख सकते हैं आप रखेंगे तो आपकी चबी और आपको देश्टरोई बनाने में ज्यादा वक्त नहीं लगेगा इसके साथ साथ आप जो मेरा साथवा सवाल है आप सेडा की कारवाईयों पर आप कोई सवाल नहीं खड़े कर सकते हैं अगर आप करेंगे तो भी आप देश्टरोई के देखेंगे तो सीधे ये आपको ब्रेंड कर दिया जाएगा पत्रकारों के दोरा टीवी चैनल के दोरा कि आप राहस रहत के खिलाफ क्या हैं तो यह जो बाते हमने आप बताइए यह भारत की पत्रकारिता क्यों टीवी पत्रकारिता की एक ऐसी तस्वीर है और यह सिर्फ म मेरेंद मुदी की सरकार की तिक्या रोचना करता हूं मेरे लिए सरकार सरकार होती है प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री होता है अगर गलत करेगा तो उसकी तिक्या रोचना होनी चाहिए जिस तरीके की पत्रकारिता देश के अंदर हो रही है उस पत्रकारिता के बारे में अंत कि सम रिपोर्टर्स एज़ एज टीवी आंकर्स एफ टोल्ड रॉय्टर्स देव थ्रेटेंड विद फिजिकल हाम अब्यूस अंच्छल मीडिया और अस्टरसाइज वे थे मोधी कर्मेंट 27 अपने 2018 को रॉय्टर ने खबर चापी जिसमें कुछ टीवी चैनल्स कुछ रिपोर्टर्स ने उनको बताया कि अगर कि उनको धंकिया मिलती है जानमाल को की धंकिया मिलती है सोशल मीडिया पर उनको ट्रोल किया जाता है और बोधी सरकार उनको हासीर पर डाल देती है इसी के साथ साथ 4 मार्च 2019 चार मार्च 2019 को वाशिंटन पोस्ट ने एक खबर चापी एक अच्छी खासी अनालिसिस की और अंत में वे निश्कर्स पहुंचे कि पुल्वामा आपने देखा होगा पुल्वामा का एक चुनाव के ठीक पहले एक घटना हुई थी जिसमें हमार इस इंगेज़ इन जर्नलिजम और प्रोग्रेशन अफ हिंदू और प्रोपागेशन अफ हिंदू मिजारिटेरियरिजम यानि वाशिंटन पोस्टे चार्ट पार 2019 को लिखा लोगसभा चुनाव के पहले कि पुल्वामा घटना के बाद से जिस तरीके की पत्रकारिता हो र रहे हैं या हिंदू बहुलतावाद को बढ़ाने में लगे हुए हैं अभी हाल में 2 अप्रेल 2020 नियोक टाइम्स ने एक बहुत बड़ी रिपोर्ट चापी है जिसके हेड्लाइन ये कहती है अंडर मोधी इंडियन प्रेस इस नाट सो फ्री एनिमोर यानि मोधी सरकार के अं रिपरीडम इंडेक्स है उसमें 2002 में भारत की स्थिति थी 138 देशों में हमारा जो 149 देशों में हम 80वे पायदान पर थे बहुत अच्छी स्थिति नहीं थी लेकिन 2018 में 180 देशों में भारत फिसल कर 138वे पायदान पर हैं और हम से ओपर अफगानिस्तान मियानमार जैसे देश हैं जिनकी जिनके लोकतंत्र के बारे में जितना कम कहा जाए उतना बहतर है और जो ताजा डेटा है उसके हिसाब से 180 देशों में भारत 140 के उपर निकल गया है और यह कंसिस्टेटल अगर आप 2014 के बाद से देखेंगे तो Freedom Index में हम बहुत तीजी के साथ नीचे गरें अ तो अपनी बात को और सपश्च तरीके से अगर मैं कहूं मैंने यह क्यों कहा कि मोदी जी से आप सवाल नहीं पूछ सकते हैं और सवाल पूछना एक तरीके से गुना है क्योंकि पहली बात तो मोदी जी तो किसी तरीकी के press-confirense करते नहीं उन्यों आस तक प्रदालमंतरी ब उदारन दूं वहां डोनल्ड ट्रंप मा के रास्ट पती है और पिछले कुछ दिनों में पिछले कुछ दिनों के आपको एक एक अंदाजह आपको दूंगा उदारण दूंगा जब से हो प्रधार रास्टपती बने है तब से ही प्रेस उनके साथ किस तरीकी का विभार कर रहा है और कैसे वहाँ सवाल पीछे जाते हैं इसका सिर्फ एक आपको दारम देता हूँ बीस अपरेल को एक सिर्फ के पत्रकार है जिनका नाम है जेरेमी डाइमंड्स जेरेमी डाइमंड्स रास्टपती डोनल्ड ट्रम्स से सीधे सवाल करते हैं वो कहते हैं कि इस वक्त अमेरिका के अंदर 40,000 से जादा लोगों की मौत हो चुकी है और आप यहाँ पर क्लिप्स के माध्यम से दूसरे माध्यम से अपनी ठप ठपाने का काम कर रहे हैं अपनी तारीफ कर रहे हैं और आप अपने आपको सेल्फ कॉंग्रिचुलेट कर रह बलकि छोड़ दिए देश की ग्रहमत्री से भी आप इस तरीके का सवाल नहीं पूछ सकते हैं जो जर्मी डाइमंड्स ने पूछा कि बहीं 40,000 से जादा लोगों की मौत हो चुकी है और आप यहाँ प्रेस ब्रीफिंग कर रहे हैं और अपनी तारीफ कर रहे हैं और अपनी कॉंगरिचुलेट कर रहा हूं दरसल जो इस मुश्किल की घड़ी में भी अविश्वश्चने काम कर रहे हैं पत्रकार उनके सवाल की जवाब संतुस्ट नहीं होता पत्रकार उनसे फिर सवाल पूछता है कहता है लेकिन आप अपनी तारीफ क्यों कर रहे हैं यह वो मौका है यू डॉन्ट है अपना रास हो जाते हैं और उनका रिष्टा आधकर बहुत खराव है पत्रकार उनका करना है कि तुम सीनन से हो तुम फेक नूज हो और तुम जो है तुम्हारे अंदर वो दिमाग नहीं है जिस दिमाग को लेकर तुम पैदा हुए हो यह बाची वहाँ है कि पत्रकार ने अपने रास्ट्रपती को ग्रिल करने की कोशिश की उनके आंख में आंख डल करके सवाल पूछा यह पहला मौका नहीं है इसी के ठीक पहले इसी 20 अपरिल के पहले जिम कोस्ट जिम एकॉस्टा यह दूसरे पत्रकार हैं CNN के उन्होंने भी जब डॉनल्ड प्रिस ब्रीफिंग कर रहे तो उनसे का कि हैपी टॉक आप यहां पर खुश फ़हम वाली बाते कर रहे हैं आप हसी खुशी वाले बाते क्यों कर रहे हैं जबकि देश के अंदर संकट है हजारों लोगों की मौत हो चुकी है इसका जबाद देते है रास्पती कहते हैं कि मै हैपी टॉक नहीं कर रहा हूं बलकि मैं जो हूँ मैं ठीक ठाक बात कर रहा हूं और आपको नहीं समझना दी तो प्रॉब्लम आपकी है तो रास्टपति डोनार्ट ट्रॉम्प ने जिम एकोस्टा को स्नप किया लेकिन फिर मात्तपून सवाल है वहागे पत्रकार ने अपन पॉला रीड पॉला रीड ने अपने रास्टपती से सवाल पूछा और ये जो सवाल पूछा ये उन्होंने कहा कि भई 31 जनवरी को पुब्लिक हेल्थ एमेर्जंसी आपने गोशित कर दी आपने अस्पतालों को मेंतर करने कोशिश नहीं की आपनी जो टेस्टिंग किट्स थी उनको जादा से जादा बनवाने की कोशिश नहीं की इस दोराएंट दो करोड लोग अने बेरोजगार हुए हैं हजारों लोगों की मौत हुई है और आप जो हैं ऐसा होने से लोगों को आपके उपर विश्वास क्यों आएगा आप जिस तरीके से राइंट कर रहे हैं सब्सक्राइब कर रहे हैं आप तो राइंट कर रहे हैं तो जबाब देते हैं you are so disgraceful डोनल्ल टॉंप कहते हैं अब रिपोर्टर को आप तिंत गरिमाहीन है it is so disgraceful the way you say that आप जिस तरीके से आप बात कर रहे हैं बहुत ही गर्माहीन है पतकार फिर भी पॉलारीड रुकती नहीं है डरती नहीं है परेशान नहीं होती है रास्टपती के स्नप के यह जाने के बावजूद भी वो फिर कहती है पूछती है कि what did you do with the time that you bought the month of February was a cap कि जो आपने emergency लगाई थी और जो आपने social distancing March के महिने में की इसके बीच में जो फर्वरी का महिना था इस दौरान आपने क्या किया यह सवाल पॉलारीट अगर पूछती है तो रास्टपती जब आप देते हैं a lot a lot a lot हम आपको list देतेंगे तो वो कोई पुछती है कौन सी list देंगे क्या देंगे तब रास्टपती महदे फिर अपना पारा लूज करते हैं और कहते हैं you know you are a fake news you are fake whole network the way you cover it's all fake तुम fake news हो तुम जिस network में काम करती हूँ वो fake है जिस तरीके से खबरें cover करती हूँ और fake है लेकिन सवाल यह नहीं कि रास्टपती नों को क्या कहा सवाल यह कि पत्रकार ने अपने रास्टपती के आंख में आख डाल करके सवाल पूछा यह पत्रकारीता है और यही नहीं एक और रिपोर्टर है जो जिनका नाम है यह सीबियस की थी पॉलारी पीबियस यानि पब्लिक ब्राटकास्ट नेटवर्क उनके रिपोर्टर का नाम है यामिक अलकुंदौर यामिक अलकुंदौर ने 30 मार्च को रास्टपती महदे से प्रेस बेफिंग में सवाल पूछा और उनसे कहा कि उनका सवाल ये था कि रास्टपती महदे आपने ये कहा कि राजजपाल कुछ ऐसे किट्स गवर्णर कुछ ऐसे एकिप्मेंट मांग रहे हैं जिनकी उनको जरुवत नहीं है ये सवाल था तो रास्टपती महदे कहते हैं मैंने नहीं कहा मैंने ये बात नही कहीं वो फिर सवाल करती कहती है आपने फॉक्स नियुस के सौन हेनिर्टी के शो में ये बात कही थी तब टोनल्ड ट्रम्प फिर उसको सनफ करते हों कहते हैं कि वाइडोंट यू पीपल भी पॉजिटिव अब मैंने आपको चार उधारन दिया अमेरिका चेल रहा और ये पुछले एक महीने के उधारन है दो CNN के रिपोर्टर है जेरेमी डाइमंड्स जीमे कोस्टा सीबियस की रिपोर्टर है पॉलरीड और पीबियस की रिपोर्टर है यामिक अलकिंदौर ये कुछ छोटे से उध क्या प्रेश करते हैं तब क्या आप प्रधरन मंतरि से पूचते हैं मेरा जबाब है और यही सबसे बड़े चंता की बात और ये जो सवाल है जो मैंने कहा कि सुप्रिम कोट में जो अर्नब गोस्वामी को तीन हपते की छूट मिली है गिरफ्तारी से जो छूट मिली है उस पर मेरी आपती ये है कि अर्नब गोस्वामी सोनिया गांधी से तो सवाल करते हैं उनको धंकिया देते हैं लेकिन देश के प सद्ध हिंदी के और वीडियो को देखने के लिए हमारे यूटुब चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोतिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं झाल झाल